Good evening, this is Kalp Shah from Kalp Shah CA classes and Agarwal consultant. कैसे हो दोस्तों आप लोग? आशा रखता हूँ आप सुरक्षित होंगे और मेरे आपसे नम्र गुजारिश है, आप कोरोना के नियम है, दो गज की दूरी, मास्क जरूरी, बार बार हैंड सैनिटाइज करना और भीड़ वाली जगह पे न जाना और बुजुर्गों का बुजुर्गों का ख्याल रखना, उसका आप कृपया पालन करें। आज का हमारा विषय है GSTR 2B। उससे पहले हमारा आप मोबाइल नंबर नोट कर सकते हो, अगर आप कोई भी कंसल्टेंसी लेना चाहें तो नंबर है eight double zero double zero two eight two five zero. Kalp Shah C A classes and Agarwal consultants, जिसमें मोबाइल नंबर है eight double zero double zero two eight two five zero और आप ये सारी सेवाओं का बेनिफिट ले सकते हो। GST, income tax, trademark, copyright, patent, company नहीं बनाना, LLP नहीं बनाना, कंपनी को प्राइवेट लिमिटेड से पब्लिक लिमिटेड में कन्वर्ट करना, IEC code, import export related RCMC लेना, एक्सपोर्ट्स के बेनिफिट लेना या फिर शिपिंग बिल फाइल करना, Export impor रिलेटेड पूरा कंसल्टेंसी भी है और जीएसटी इनकम टैक्स का भी कंसल्टेंसी है। तो आप आज ही कॉल कीजिए eight double zero double zero two eight two five zero. आज का हमारा विषय है GSTR 2B। नया रिटर्न आया हुआ है GSTR 2B, तो उसे कैसे फाइल करना, वो पहली तो बात वो रिटर्न है ही नहीं, हमें कुछ फाइल नहीं करना है। It is not a return to be filed, it is a statement of input tax credit, ITC statement GSTR 2B, auto drafted ITC, उसका पूरा नाम है auto drafted ITC statement GSTR 2B। तो हम डायरेक्टली इसमें जाएंगे, अगस्त महीना का GSTR 2B देखेंगे हम अभी सितंबर में। तो सबसे पहले सितंबर में कौन सा आ, आपको GSTR 2B दिखेगा, तो यहाँ पे आप व्यू करेंगे तो आपको GSTR 2B दिख जाएगा, पूरा प्रैक्टिकल देखेंगे। उसमें यहाँ पे आपको व्यू एडवाइजरी करना है, तो आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सी तारीख से कौन सी तारीख का 2B है। और 2B भी एक प्रकार का GSTR 2A की तरह ही है, जो आपके सप्लायर्स है, जो आपके सेलर्स है और आप जिनके बायर हो, वो आ, आपने जो बाय किया है गुड्स, उसके return GSTR 1 में अपलोड करते हैं। तो GSTR 1 में अपलोड करते हैं, वो GSTR 2B में यहाँ पे दिखता है। लेकिन कौन सी तारीख के कौन सी तारीख के बीच में उन्होंने GSTR 1 में फाइल अपलोड किया, तब यहाँ पे आपको दिखेगा। अगर उन्होंने आज महीना चल रहा है, ये रिटर्न है अगस्त महीने का, अगस्त महीने के मैं पूरा रिटर्न खोल रहा हूँ, तो अगस्त महीने में उन्होंने जो भी वो लोग GSTR 1 normally अगस्त का सितंबर की 1 से 10 तारीख के दौरान भरते हैं, 1 से 11 तारीख के दौरान। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सितंबर की 1 से 10 तारीख तो ले ही लो, 1 से 11 तारीख, उसके अलावा 12 अगस्त से लेके 11 सितंबर तक उन्होंने जो भी GSTR 1 में फाइल किया होगा आपके सेलर ने, वो यहाँ पे GSTR 2B में अगस्त महीने का GSTR 2B आपको 12 सितंबर को रात को 12 बजे को देखने को मिलेगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे आपको दिखा दूंगा। यहाँ पे डाउनलोड एडवाइजरी भी कर सकते हो, ये एक एडवाइजरी उन्होंने इश्यू की है, तो आप एडवाइजरी इश्यू जो की है उसे डाउनलोड भी कर सकते हो इस तरह।
थोड़ा स्पीड कम हो गया। जी हाँ, ये एडवाइजरी में से ही हम सब पढ़ेंगे, उससे पहले हम देख लेते हैं वो कहना क्या चाहता है, ठीक है। तो अब देखिए मेरे पास सबसे पहले ये GSTR 2B auto drafted ITC statement आ गया, फिर मेरा सारा डिटेल्स आ गया, फिर यहाँ पे समरी है और यहाँ पे ऑल टेबल्स है। तो समरी में आपको सिर्फ दिखेगा कि आपके आईटीसी अवेलेबल है एक यहाँ पे, और पार्ट टू में आईटीसी रिवर्सल है, ठीक है। आईटीसी अवेलेबल में क्या है और यहाँ पे साइड में आईटीसी नॉट अवेलेबल है, ठीक है। तो ITC available, ITC not available, उसके दो मेन हेड हो गए समरी वाले के। समरी में ITC available, ITC not available. Available में भी क्या लिखा है, serial number, heading, expand all. यहाँ पे एक्सपांड ऑल करोगे तो आपका एक्सपांड हो जाएगा। ये जो है यहाँ से भी एक्सपांड कर सकते हो अगर एक एक एक्सपांड करना चाहे, या फिर यहाँ से भी सारे एक्सपांड एक साथ कर सकते हो। फिर क्या लिखा है, हेडिंग GSTR 3B में ये डेटा जाएगा, ठीक है। आईटीसी अवेलेबल, फिर यहाँ पे लिखा हुआ है आईजीएसटी, सीजीएसटी और एसजीएसटी और सेस। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है ITC serial number part A, part B, part A का हेडिंग है आईटीसी अवेलेबल, पार्ट बी का हेडिंग है आईटीसी रिवर्सल, और ये दूसरा पूरा सेक्शन बनाया हुआ जो आईटीसी नॉट अवेलेबल है। तो आईटीसी अवेलेबल में क्या है, क्रेडिट में भी claimed in relevant headings in GSTR 3B। तो आपकी ये जो डिटेल्स है वो GSTR 3B के कौन से टेबल में जाएंगी, GSTR 3B के टेबल में जाएगी। यहाँ पे if this positive, if this is positive, credit may be available under table four A five of form GSTR 3B। GSTR 3B के फॉर्म फोर ए फाइव में जाएगी ये डिटेल्स। कौन सी, all other IT supplies from registered persons. आपने जो भी जीएसटी रजिस्टर पर्सन से परचेज किया हुआ हुआ है और उन्होंने जो रिटर्न फाइल किया हुआ है कौन सी तारीख को, वो भी यहाँ पे मिल जाएगा। जीएसटीआर वन उन्होंने जीएसटीआर वन में डिटेल्स डाली 12 अगस्त से 11 सितंबर तक। नॉर्मली वो कौन सी महीने आ, महीने का डिटेल्स डालेंगे, अगस्त महीने का। अगस्त महीने में जो जो उन्होंने सेल्स आपको किया होगा, यानी कि आपने परचेस किया होगा पूरे 1 से 30 तारीख तक का अगस्त का, वो 1 से 10 सितंबर में डाल देंगे या 1 से 11 सितंबर में, या फिर वो जुलाई का भी कुछ भूल गए होंगे या जुलाई का जून का कुछ भी भूल गए होंगे या नहीं डाला होगा, तो आपकी रिक्वेस्ट पे उनको पता चलने पे उन्होंने जो भी जीएसटीआर वन में इनवॉइस डाला, जब normal tax payer filing at monthly frequent all GSTR one filing, जो जीएसटीआर वन उन्होंने फाइल किया, कब फाइल किया जीएसटीआर वन, बारह अगस्त से ग्यारह सितंबर के बीच बीच में। नॉर्मली ये जो फाइल होगा एक से दस सितंबर के दौरान होगा, एक से ग्यारह सितंबर के दौरान, वो भी अगस्त का। और एक से दस अगस्त में तो वो एक से ग्यारह अगस्त में तो वो जुलाई का भर रहे होंगे। तो अभी हम अगस्त महीने का देख रहे हैं, तो आप अगस्त का सोचो, वो सितंबर में रिटर्न भर रहा है।
या फिर पुराना भी भर सकता है, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन जो भी G S T R one उन्होंने बारह अगस्त से ग्यारह सितंबर, यानी कि आप यहाँ पे अग-, अगस्त का देख रहे हो तो अगस्त यहाँ पे जनरेशन डेट आपका जनरेशन होगा सितंबर में, लेकिन ये रिटर्न कौन सा पीरियड का है, अगस्त का। और अगस्त में भी जो आपके सप्लायर ने G S T R one यानी कि उनके सेल्स में डेटा डाला है वो बारह अगस्त से ग्यारह सितंबर तक, ठीक है। तो आप ऐसा सोचिए, नॉर्मली ये रिटर्न है अगस्त महीने का। अगस्त महीने में जो आपने खरीदारी की उन्होंने सेल्स किया, वो एक से दस सितंबर में वो डालते हैं और वो आपको बारह तारीख को दिखता है, ठीक है। तो अब all other supply, all other supplies में आप यहाँ पे करेंगे तो B to B invoices, debit notes, invoices amendment, B to B debit notes amendment, अब amended debit note, original debit note, original invoice, amended invoice, वो यहाँ पे दिख जाएंगे। यहाँ पे सिर्फ अमेंडेड है, सॉरी ओरिजिनल है मेरे में इनवॉइसेस और नहीं है, तो इस पर आप क्लिक करके वो सप्लायर वाइज भी आप डिटेल्स देख सकते हो कि आपने बी टू बी कितने अगस्त में खरीदारी की, ठीक है। तो उन्होंने इनवॉइस डेट कौन, कौन सा है, अगस्त के सारे इनवॉइसेस आप देख सकते हो, अठारह अगस्त, इकतीस अगस्त, उन्नीस अगस्त, इक्कीस अगस्त, छब्बीस अगस्त, ठीक है। पांच इनवॉइसेस है और उनका G S T R one उन्होंने कब भरा है वो भी पांच अलग अलग सप्लायर है। तो यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स दिख जाएगी, वैल्यू वगैरह, कौन टैक्सेबल वैल्यू, टोटल वैल्यू कितनी है, आई जी एस टी कितना है, सी जी एस टी कितना है, एस जी एस टी कितना है। फिर उन्होंने कौन से period G S T one, G S T R one period, G S T R one कौन से महीने का भरा है उन्होंने, तो अगस्त महीने का भरा है, और कौन सी तारीख को भरा है। तो हमने देखा कि ये बारह बारह अगस्त ग्यारह सितंबर तक का है, तो ग्यारह सितंबर को उन्होंने इतने रिटर्न भरे, एक से दस तारीख में वो भरते, ज़्यादातर लोग लास्ट डेट को भरते, तो ग्यारह तारीख थी अगस्त का रिटर्न महीने G S T R one file करने की लास्ट डेट थी ग्यारह सितंबर, तो उन्होंने सारों ने ग्यारह या दस तारीख को भरा है। हो सकता है उन्होंने एक सितंबर को भी भर रखा हो। तो इन शॉर्ट बारह अगस्त से ग्यारह सितंबर तक जिन्होंने G S T R one भरा और जो जो इनवॉइस आपके खरीदारी के उनके सेल्स के अपलोड किए वो यहाँ पे दिखेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे ITC Available है या नहीं है वो रीज़न के साथ भी पता चल जाएगा, अगर नो है तो भी आपको पता चल जाएगा क्यों नो है। तो मैं बैक टू समरी में जा रहा हूँ, तो यहाँ पे फिर आ जाएंगे। फिर इनवर्ड सप्लाईज फ्रॉम आईएसडी कुछ नहीं है उसमें, अगर इन इनवर्ट इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर की बात है तो अब जाके ये होता है, लेकिन ये हेड ऑफिस और ब्रांच ऑफिस की बात होती है, नॉर्मली ज़्यादातर कंपनी में आता नहीं है। फिर नीचे inward supplies liable to reverse charge, जो आपने खरीदारी करी उसमें आपको सेल्स आपने खरीदारी करी उसमें आप सेलर को टैक्स नहीं भरना है, आपको ही भरना है, उसे कहते हैं रिवर्स चार्ज। इनवर्ड सप्लाईज यानी purchase liable for reverse charge, आपने कोई ऐसी खरीदारी करी है तो भी आपको उसकी input tax credit मिल जाती है।
तो ही वो ITC अवेलेबल में आएगा। B to B invoices, debit notes वगैरह है। फिर इंपोर्ट ऑफ गुड्स करते हैं तो भी इसमें से आप डिटेल्स आ जाती है। यहाँ पे आप करेंगे if this is positive credit may be avail under table four A one of form GSTR 3B. If this is negative credit shall be reverse under four B two. अगर पॉजिटिव होगा तो क्रेडिट मिलेगी, नेगेटिव होगा तो रिवर्स हो जाएगी फोर बी, फोर बी टू में, और पॉजिटिव होगा तो फोर ए वन में आ जाएगी। ठीक है, ये इंपोर्ट ऑफ गुड्स हो गया। फिर यहाँ पे, यहाँ से आइस गेट जो है ना, आप इंपोर्ट करते हो ना तो आइस गेट का डेटा भी यहाँ पे सितंबर महीने से रिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाएगा। ऐसी बात करें तो जो इंपोर्ट करते हो तो उस पर आई जी एस टी लगता है, तो वो आई जी एस टी भी यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। फिर ये ITC रिवर्सल, रिवर्सल कुछ हो तो यहाँ पे आप दिखा सकते हो। फिर ये क्या लिखा है, four B two, if this is positive credit shall be reverse under four B two, if this is negative then credit will be reclaimed, uh, subject to reversal of the same on the earlier instance. ठीक है, तो इस तरह से है। मैं यहाँ पे सारे को एक्सपांड किया हुआ है, उसे बंद कर देता हूँ। फिर यहाँ पे download GSTR 2B summary भी कर सकते हो आप, चाहे पीडीएफ में करो चाहे एक्सेल में करो। तो मैं समरी फाइल कर, अ, डाउनलोड कर रहा हूँ। कुछ समरी इस तरह से आपको दिख जाएगी। नीचे उसके आपको ये जो एडवाइजरी है ना, वो पूरी एडवाइजरी यहाँ पे भी उन्होंने छापी हुई है। फिर उसके बाद हम आईटीसी नॉट अवेलेबल में जाते हैं। आईटीसी नॉट अवेलेबल में भी आप तो को इस तरह से कुछ दिख जाएगा, पार्ट ए पार्ट बी जो है all other ITC supplies from register person. अगर रजिस्टर पर्सन से आपने बाय किया और उसकी आईटीसी अगर नॉट अवेलेबल है तो यहाँ से आपको दिख जाएगी। Such credit shall not be taken in form GSTR 3B, इसका कहीं पे भी आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। इनवर्ड सप्लाईज फ्रॉम आईसी, उसकी भी क्रेडिट नहीं मिलेगी। Inward supply liable for reverse charge, this supply shall be declared in table 3.1 D form GSTR 3B for payment of tax. आपको पेमेंट ऑफ टैक्स तो करना है ना, आप, आप खुद टैक्स पे कर रहे हो रिवर्स चार्ज पे, आपको आईटीसी नहीं मिल रही है, इसलिए यहाँ पे आ रहा है आईटीसी नोट है, लेकिन आपको टैक्स तो पे करना है ना GSTR 3B में, क्योंकि आपने खुद खरीदारी की, उसका जो टैक्स है वो भी जमा कराने की जिम्मा भी आप पे आ गया, क्योंकि वो रिवर्स चार्ज है, रिवर्स चार्ज का रूल है। फिर ये पार्ट बी है जिसमें नॉट अवेलेबल की डिटेल्स आती है। इसमें क्या लिखा है, credit shall be reverse under table four B two form GSTR 3B। इस तरह से आपको डिटेल्स दिखेगी। तो हमने ये देख लिया समरी वाला। अब ऑल टेबल्स में जाते हैं। ऑल टेबल्स में आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, Supplier wise details और सप्लायर का यहाँ पे नंबर, जीएसटी नंबर और उसका नाम आ जाएगा, फिर नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स आ जाएंगे, वैल्यू वगैरह आ जाएगी। फिर डॉक्यूमेंट डिटेल्स में जाएंगे तो फिर आपको यहाँ पे रीज़न भी मिल सकता है अगर आईटीसी नहीं मिल रही है तो, ठीक है। तो वो हमने आगे देख भी लिया है कि ये क्या है। तो सबसे पहले GST number supply, GSTIN of supplier, trade name, legal name, या तो फिर इनवॉइस नंबर आता है, इनवॉइस टाइप, इनवॉइस डेट, ये सारे अगस्त के ही इनवॉइस है, 18 अगस्त, 31 अगस्त, 19 अगस्त, 21 अगस्त, 26 अगस्त। और हम अगस्त का ही GSTR 2 भी दिख रहे हैं जो हमको 12 सितंबर को देखने को मिलता है, और वो भी GSTR 1 जो जो सप्लायर ने फाइल किया हो वो हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। 12 अगस्त से 11 सितंबर तक जिन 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 जिन्होंने फाइल किया GSTR 1 वो दिखेगा, और जो GSTR 1 में आपका परचेज और उनका सेल्स जिन्होंने अपलोड किया, invoice value, place of supply, फिर टोटल टैक्सेबल वैल्यू, फिर ये सारा आपको डिटेल्स मिल जाएगा। फिर आपको GSTR 1 पीरियड, उनका GSTR 1 कौन से पीरियड का उन्होंने फाइल किया हुआ है, अगस्त का ही फाइल किया हुआ है। कई लोग होते हो सकता है उन्होंने पुराना भी फाइल किया हो, जुलाई का अगर बिलेटेड किया है तो, तो वो आपको यहाँ पे मिल सकता है। क्योंकि इसमें ऐसा नहीं है कि अगस्त का ही डिटेल, जब कोई भी महीने का रिटर्न उन्होंने अगर 12 अगस्त से 11 सितंबर के दौरान भरा है तो यहाँ पे डिटेल्स रिफ्लेक्ट हो जानी चाहिए। फिर GSTR 1 filing date उन्होंने 11 या 10 तारीख को भरा हुआ है, यानी कि अगस्त का GSTR 1 1 से 10 तारीख में भरना होता है तो उन्होंने 10 या 11 तारीख को भर दिया है। इस बार 11 तारीख लास्ट डेट थी। फिर आईटीसी सारे में अवेलेबल, अगर नो नॉट अवेलेबल है तो नो भी दिख जाएगा। फिर यहाँ पे आप देख सकते हो हाइड या डिस्प्ले कॉलम भी कर सकते हो। अगर देखो मैं यहाँ पे इस पर सिलेक्ट ऑल करोगे तो सारा सिलेक्ट हो जाएगा, लेकिन अगर मैं यहाँ पे कोई एक को सिलेक्ट ट्रेड नेम हटा सिलेक्ट करूँगा तो ट्रेड नेम हट जाएगा। देखो यहाँ पे ट्रेड नेम अभी दिखना बंद हो गया। बाय डिफॉल्ट ये हाइड के लिए ऑप्शन है। इनवॉइस नंबर हट गया, देखो अभी इनवॉइस डेट ही दिख रही है, इनवॉइस वैल्यू दिख रही है, इनवॉइस नंबर अभी मैं इसको हटा दूंगा तो दिख जाएगी, क्योंकि अभी मैंने इनवॉइस नंबर हाइड करने के लिए यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट और कर सिलेक्ट ऑल करेंगे तो सारे हट जाएंगे, सिर्फ चार दिखेंगे, GST number, total value, IGST, CGST और SGST। अनसिलेक्ट ऑल करेंगे तो सारे दिख जाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका डॉक्यूमेंट वाइज डिटेल्स, ये हो गया Supplier wise details. फिर select table to view details, यहाँ से आप सिर्फ पूरा डिटेल्स नहीं देखना चाहे, सिर्फ taxable inward supply B to B देखना चाहे तो भी देख सकते हैं। मैं यहाँ पे समरी में जाता हूँ, फिर यहाँ पे ऑल टेबल्स है, यहाँ पे क्या दिख रहा है, select table to view details, taxable inward supply received from registered persons. फिर यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ amendment to previously invoices by supplier, तो कोई भी अमेंडमेंट मेरा है ही नहीं तो सारा खाली हो जाएगा। डेबिट नोट क्रेडिट नोट भी नहीं है। फिर अमेंडमेंट प्रीवियसली हेल्ड भी नहीं है, आईएसडी क्रेडिट भी नहीं है, वो भी हट जाएगा। फिर amendment to ISD import of goods from overseas on bill of entry, वो भी हट जाएगा। कोई है ही नहीं मेरे में कुछ। Import of goods from SEZ, अगर आपने चाइना वगैरह से इंपोर्ट किया तो यहाँ पे आएगा और एस ई जेड से किया तो यहाँ से आएगा। वो कुछ भी यहाँ पे दिख नहीं रहा है, सिर्फ मेरा बी टू बी परचेज है तो वो इस तरह से दिख जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे आप हेल्प भी, हेल्प में भी क्लिक कर सकते हो, आपको हेल्प मिल सकती है, आप डिटेल्स देख सकते हो उसमें। यहाँ पे आप देख सकते हो GSTR 2B summary page, G S tax payer can view summary of GSTR 2B auto drafted input tax credit statement from the summary page. ये समरी पेज में आपको, आपको कितनी आईटीसी मिलेगी वो दिख जाएगी अगस्त महीने में। ITC available, this provides the summary of inward supplies and applicable ITC may be claim reverse. ITC not available, this provides the summary of inward supplies and applicable ITC which shall be reverse can not be claimed. यहाँ रिवर्स होगी आप तो नहीं मिलेगी। एक्सपांड ऑल कलेप्स ऑल मैंने आपको समझा दिया। समरी आप इस तरह से वो जो सारे ऑप्शन है उन्होंने समझाया हुआ है। और इसकी जो एडवाइजरी है वो भी यहाँ पे आप देख सकते हो। ये एडवाइजरी डाउनलोड हो चुकी है जो हमने यहाँ से ही आ, की थी, व्यू एडवाइजरी और डाउनलोड एडवाइजरी, ठीक है। तो अब उसको थोड़ा पढ़ लेते हैं। उसमें पहले शॉर्ट फॉर्म दिया ITC, B to B, ISD, IMPG, import of goods को आईएमपीजी कहता है, आईएमपीजी एसईजेड यानी कि सेस से इंपोर्ट किया हो। Special economic zone. GSTR 2B is an auto drafted ITC statement which will be generated for every registered person on the basis of information furnished by the suppliers in their respective uh, GSTR 1 और 5। नॉन रेसिडेंट 5 फाइल करेगा, इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर 6 फाइल करेगा। हमको वो 5 6 नहीं सोचना है, नॉर्मली हमारे सप्लायर 1 फाइल करते हैं नॉर्मल लोगों के लिए। This statement will indicate availability of input tax credit to the registered person against each document filed by the suppliers. GSTR 2B is a static statement and will be made available for each month on 12th of the succeeding month. यानी कि अगस्त का आपको सितंबर की 12 तारीख को अवेलेबल होगा, जो हमने ऑलरेडी देख लिया है। For example, for the month of July the statement will be made available on 12th of August. GSTR 2B for the month यानी कि हमारा मंथ अगस्त है, will contain the all the details document filed by suppliers in their respective GSTR 1 5 6 between the due date of furnishing of GSTR 1 of previous month to due, uh, due date of GSTR filing GSTR 1 तो करंट मंथ। यानी कि प्रीवियस मंथ का GSTR फाइल करने की डेट कौन सी थी? जुलाई महीने का फाइल, फाइल करने की ड्यू डेट थी 11 अगस्त, तो यानी कि 12 अगस्त से लेके फाइल डेट करने का फाइल था 11 अगस्त, तो 12 अगस्त जुलाई का फाइल GSTR 1 फाइल करने की डेट थी 11 अगस्त, तो 12 अगस्त से लेके अगस्त का फाइल करने की ड्यू डेट तो ग्यारह ग्यारह सितंबर, उतने तक का आपको दिख जाएगा। ठीक है, to the due date of furnishing of GSTR of the current month, यानी कि अगस्त का फाइल करने की ड्यू डेट कौन सी है, ग्यारह ग्यारह सितंबर, तो 11 सितंबर तक का आपको दिखा। For example GSTR 2B generated for the month of July will contain the details of the documents filed by the supplier, यानी कि जो जो सप्लायर ने अपने GSTR 1 में आपके खरीदारी और उनकी सेल्स, आपका परचेज उनका सेल उन्होंने जो अपलोड किया होगा वो भी कौन सी तारीख को, 12 जुलाई से 11 अगस्त तक। और अगर हम अगस्त का देखें तो 12 अगस्त से 11 सितंबर तक वो हमको GSTR 2 में दिखेगा, 2B में। There may be instances where the due uh, where the date of filing of GSTR 5 and GSTR 6 may be later than the date of GSTR 2B. Under such circumstances, taxpayers are advised to avail input tax credit on self-assessment basis. अगर वो लोग लेट फाइल कर रहे हैं, नॉन रेसिडेंट आपके जो सेलर है और आप जो आप जो जिनके बायर हो या फिर आईएसडी, तो फिर आपको कोई बात नहीं, आप सेल्फ डिक्लेरेशन पे टैक्स क्लेम कर सकते हो। However, when such document get filled and reflected in their uh, next uh, and reflected in their next GST 2B, taxpayer shall avail such input tax credit. Shall not avail, यानी कि दोबारा नहीं ले लेनी है। इस, इस महीने पूरी क्रेडिट आपको सेल्फ असेसमेंट बेस पे दे दी, 20% कोई रेशियो नहीं दिया इसमें, ठीक है। फिर GSTR 2B also contain information on import of goods from the Icegate system, including inward supplies of goods received from SEZs uh, units or SEZ developers. This will be made available from uh, from GSTR 2B of August 2020, यानी कि अगस्त 2020 के GSTR में ही अप्ले अवेलेबल होगा अगर आपने कोई इंपोर्ट किया और उसमें जो IGST लगाया। हालांकि हमारे ये जो अकाउंट में मैंने दिखा उसमें कोई इंपोर्ट हुआ नहीं तो दिखेगा नहीं। It may be noted the reverse charge credit on import of service is not a part of this document and will be content will be continue to be entered by tax payer. हाँ, लेकिन अगर आपने कोई सर्विस इंपोर्ट की हो तो उसका कोई बिल ऑफ एंट्री तो फाइल हुआ होगा नहीं, ठीक है ना, तो आइस गेट में वो दिखेगा नहीं, तो आइस गेट में से हम इसको इंपोर्ट कर नहीं सकते, तो वो आपको खुद सेल्फ डिक्लेरेशन पे फाइल करनी होगी। वो आपको continue to be entered by tax payer in table four A two of form GSTR 3B में आपको वो डिटेल्स डालनी होगी सेल्फ डिक्लेरेशन में जो भी आपने सर्विस इंपोर्ट की है। फिर the document furnished by the supplier in any G, uh, in any GSTR 156 will reflect in next Open GSTR 2B of the recipient irrespective of the date of issuance of the concerned document. यानी कि जब भी उसने GSTR 1 फाइल किया आपके नेक्स्ट GSTR 2B में दिख जाएगा। For example if a supplier furnish document invoice 1 date 15/5/2020 in form GSTR 1, 15/5 का उसको हालांकि भरना था GSTR 1 1 से 10 जून, जून तक भरना था, लेकिन उसने भरा कब? GSTR 1 भरा जुलाई में। इनवॉइस डेटेड था 15 in the form GSTR 1 for the month of July, filed on और अगस्त, सॉरी उसने भरा अगस्त में, तो आपको दिखेगा कौन से में, 11 अगस्त तक भर दिया तो 12 सितंबर वाले में दिख जाएगा। The details of invoice 1 15/5 will get reflected in GSTR 2B of July 2020 and not in May. Sorry, उसको सितंबर वाले नहीं अगस्त वाले में ही दिख जाएगा, क्योंकि उसने कब फाइल किया है GSTR 1 in the month of July filed on 11 अगस्त, 11 अगस्त तक फाइल कर दिया तो 12 अगस्त को वो दिख जाएगा। अगर 12 अगस्त को उसने GSTR 1 फाइल किया होता तो फिर 12 सितंबर को दिखता। ठीक है, तो इन शॉर्ट क्या है, आपका मंथ क्या है, अगस्त मंथ है, तो अगस्त मंथ का रिटर्न आप कब फाइल करते हो GSTR 1, 1 से 10 सितंबर में या 1 से 11 सितंबर में। तो 11 सितंबर का टू, 11 सितंबर तक का 2B और वो 12 अगस्त से लेके 11 सितंबर का जो भी, जो भी सप्लायर्स ने GSTR 1 फाइल किया होगा वो आपको 12 सितंबर को 2B में दिख जाएगा, ताकि आप अगस्त महीने का GSTR 2B भर पाओ, सॉरी GSTR 3 भी भर पाओ उसके बेस पे सारी क्रेडिट लेके। तो इन्होंने क्या कर दिया, पूरी क्रेडिट अब आपको मैचिंग करने के बाद ही देने का प्लान कर दिया है, अब सेल्फ डिक्लेरेशन पे कम देंगे। Table 3 ITC available summary captures the ITC available as the date of generation of form. It divides into the following parts. Part A captures the summary of credit that may be availed in relevant tables from GSTR 3B, जो available होगी वो part A में आएगी। Part B captures the summary credit, uh, credit shall no, uh, be reverse relevant from GSTR 3B. फिर table 4 ITC not available है, summary captures the ITC not available जो हमने ऑलरेडी दिखा दिया। Credit shown ITC not available in table 4, कहाँ गया, कंटिन्यू करते हैं, यहाँ पे मिलेगा आपको समरी नॉट अवेलेबल। क्या लिख रहे थे वो, ITC not available in team, uh, table 4 part A covers the following scenarios only.
जी हाँ, यहाँ पे देख सकते हो ये है आपका table three ITC available summary और ये है table four ITC not available summary. आप देख सकते हो ITC Available Summary 3 है, उसमें पार्ट है ITC अवेलेबल क्रेडिट में भी claim in relevant headings in GSTR 3B, part B ITC reversal, part table three का टेबल थ्री ITC अवेलेबल को नाम दिया है, ITC नॉट अवेलेबल को टेबल फोर नाम दिया हुआ है। तो वो लोग क्या बोले कि credit shown ITC not available in table four part A covers only following two scenarios. यहाँ पे ये जो फोर ए पार्ट है उसमें नॉट अवेलेबल में सिर्फ दो ही सिनेरियो आएंगे, वो सिनेरियो वो जिक्र कर रहे हैं। Invoice or debit note for supply of goods or services or both where the recipient is not entitled to input tax credit as per the provision of subsection four, sixteen, uh, four, uh, subsection 4 of section 16। यानी कि आपने uh, साल ख़त्म होने के बाद छः महीने के बाद भी आपने ITC क्लेम नहीं करी, यानी कि आपको कोई भी साल के ITC क्लेम करने का लास्ट डेट होता है, आप जब सितंबर में, अगले साल की सितंबर, यानी कि फॉर एग्जांपल उन्नीस बीस फाइनेंशियल ईयर है तो 2020 के सितंबर का जो आप रिटर्न भरते हो उससे पहले पहले आपको रिटर्न ITC क्लेम कर देनी है, या तो फिर आपने जो उन्नीस बीस का एनुअल रिटर्न फाइल किया हुआ है उससे पहले आपको ITC क्लेम कर देनी है, ठीक है। या फिर दूसरा रीज़न हो सकता है इनवॉइस और debit note where the supplier where the supplier and place of supplier in the same state, यानी कि सप्लायर है महाराष्ट्र का, प्लेस ऑफ सप्लाई भी महाराष्ट्र है, लेकिन बायर है वो गुजरात का, तो वो लगाए, देखो सप्लायर हो गया, place of supply Maharashtra, location location of supplier is Maharashtra, तो लगेगा क्या CGST और SGST, और बंदा है बायर है वो गुजरात का, तो CGST और SGST की उसको क्रेडिट मिल मिल तो जाएगी, लेकिन वो उसको यूज़ कैसे कर पाएगा, क्योंकि उसका तो गुजरात का SGST है और CGST गुजरात, CGST और SGST गुजरात का उसने रजिस्ट्रेशन ले लिया हुआ है, लेकिन वो महाराष्ट्र में आके बाय करता है। प्लेस ऑफ सप्लाई का रूल क्या है, जहाँ पे मेड अवेलेबल करा जाता है, जहाँ डिलीवरी करी जाती है। गुजरात का बंदा बिजनेसमैन है, महाराष्ट्र में जाके महाराष्ट्र के सेलर से बाय करता है, तो प्लेस ऑफ सप्लाई महाराष्ट्र हो गया और लोकेशन ऑफ सप्लायर भी महाराष्ट्र हो गया, तो आपको CGST और SGST लगाना पड़ेगा और इंट्रा स्टेट सप्लाई हो जाएगा। तो फिर और वो बायर है गुजरात का, उसका जीएसटी नंबर गुजरात का है, तो फिर उसको सी, आ, वो जो सेलर है महाराष्ट्र का वो लगाएगा महाराष्ट्र का CGST और महाराष्ट्र का SGST, तो उसकी क्रेडिट महाराष्ट्र के SGST की गुजरात के SGST में थोड़ी मिलेगी।
इसलिए नहीं दे, नहीं, नहीं मिल पा रही है। However, there may be other scenarios for which input tax credit may not be available to the taxpayers and the same has not been generated by the system. Taxpayers are advised to self-assess and reverse such credit in form GSTR 3B. कुछ, कुछ दूसरे भी रीजन्स हो सकते हैं जिसके वजह से आपको क्रेडिट नहीं मिली, तो वो अपने आप आपको GSTR 3B में रिवर्स कर देनी है। Taxpayers are advised to ensure that the data generated in GSTR 2B is reconciled with their own records and books of account. Taxpayers shall ensure that no, आपको अपने ही अकाउंट्स, बुक्स ऑफ अकाउंट की क्रेडिट और GSTR 2B की क्रेडिट को रिकंसाइल करना है, चेकिंग करना है, टैली करना है। No credit shall be available twice for any document under any circumstances. Credit shall be reverse as per G, GST Act and rules in form GSTR 3B. Tax on reverse charge shall be paid. Details of, uh, the documents in GSTR 2B is made available online as well as through download facility. There may be a scenarios where percentage of the applicable rate of tax may be notified by the government. A separate column will be provided for invoices, documents where such rate is applicable. ठीक है, फिर ये सारे कॉलम हमने देख लिए, टेबल 3, टेबल 4, यहाँ पे भी आप देख सकते हो। ये है GSTR 2B auto drafted ITC statement. इसमें सबसे पहले क्या ITC available, credit may be claimed in relevant headings of GSTR 3B। सबसे पहले all other ITC supplies from registered person, उतना IGST, इतना CGST, इतना IGST, इतना cess, CGST, SGST, cess. If this is positive available करो, नेगेटिव तो रिवर्स। फिर B to B invoices, उसकी ये डिटेल्स दे रहे हैं आपको इसी की। बी टू बी इतना है, डेबिट नोट इतना है, इनवॉइस अमेंडेड इतना है, डेबिट नोट अमेंडेड इतना है, इनवॉइस। फिर इनवर्ड सप्लाईज फ्रॉम ISD है, यहाँ पे भी आप देख सकते हो। उसको अगर, अ, देखना चाहते हो 2 नंबर यहाँ पे आपको दिखेगा, जो यहाँ पे इस तरह से आपको दिख रहा है। फिर डिटेल्स ऑफ ISD आपको मिल गई। फिर inward supplies liable for reverse charge, तो यहाँ पे 3 नंबर का inward supplies, uh, liable for reverse charge मिल गया। उसमें एक्सपांड करते हो B to B, B debit note, amended invoice, amended debit note. तो यहाँ पे भी ऐसा ही है, B to B, uh, debit note सारा चार्ज। फिर इंपोर्ट ऑफ गुड्स, इसको कॉन्ट्रैक्ट कर देता हूँ, छोटा कर देता हूँ, import of goods, import of goods from overseas, फिर इंपोर्ट ऑफ गुड्स अमेंडमेंट, फिर SEZ से इंपोर्ट किया हो और चाइना या यूएसए, जापान कहीं से भी इंपोर्ट किया तो यहाँ पे आएगा, SEZ से किया होगा तो यहाँ से आएगा, दोनों का अमेंडमेंट यहाँ पे है, ठीक है। तो वो भी यहाँ पे आपको दिख जाता है। फिर अब पार्ट बी आ गया, ये पार्ट ए था, ITC Available का पार्ट ए, फिर पार्ट बी क्रेडिट में भी reverse in relevant headings GSTR 3B, credit notes, credit notes amendment, credit notes, credit notes, reverse charge amendment, credit note. ये क्रेडिट नोट की वजह से जो रिवर्सल होता है वो यहाँ से आएगा।
यानी कि आपने खरीदारी की थी लेकिन माल कोई डुप्लीकेट आया या फिर फॉल्टी आया तो आपने रिवर्स कर दिया, उसको वापस दे दिया। आपने जब परचेस किया था तो आपने एंट्री क्या की थी, परचेस टू परचेस टू आपका जो सप्लायर अकाउंट किया था, और उसने क्या किया था, एंट्री क्या की थी, बायर टू सेल्स किया था। अब वो क्या एंट्री करेगा, वो सेल्स बायर टू सेल्स किया था, अब सेल्स रिटर्न टू बायर करेगा तो आपका अकाउंट क्रेडिट करेगा, तो आपको क्रेडिट नोट देगा, तो क्रेडिट नोट होगा तो आपको इतनी आईटीसी रिवर्स करनी पड़ेगी, आप उसको डेबिट नोट दोगे। देखो मैं उसका भी आपको लॉजिक बाद में समझाऊंगा, क्रेडिट नोट डेबिट नोट का, लेकिन शॉर्ट में किसी को भी उधार पे सेल्स करते हैं ना तो वो सप्लायर जो आपका सेलर है वो क्या एंट्री करेगा, आपका नाम से फॉर एग्जांपल कल्पेश है तो Kalpesh account debited to sales किया होगा, जब उसने रिवर्स किया यानी कि उसने सेल्स रिटर्न एंटर किया तो sales return is equal to purchase and purchase is an expense, तो purchase sales return is debited, तो sales return account debited to Kalpesh account, तो कल्पेश अकाउंट उसने क्रेडिट किया, तो क्रेडिट जो किया मेरे अकाउंट को जो एंड, जमा किया तो जमा किया तो जमा नोट देगा, वो क्रेडिट नोट देगा। आप क्रेडिट नोट देगा या डेबिट नोट देगा उस देगा उसका आपको कंफ्यूजन नहीं आना चाहिए, ठीक है। अगर और आप हो और मैं कल्पेश हूँ तो मैंने क्या एंट्री होगी, purchase to Ram, purchase account is expense और राम इज माई लायबिलिटी, तो मैंने liability incur sorry liability incur हुई तब मैंने उसका राम का अकाउंट क्रेडिट किया, लेकिन अब मैं रिवर्स कर रहा हूँ तो मैं Ram to purchase return, purchase return is in income, तो राम का अकाउंट क्या किया मैंने डेबिट नोट किया, तो मैं उसको वो मुझे क्रेडिट नोट दूंगा देगा उतनी ही अमाउंट का मैं उसको डेबिट नोट दूंगा। तो ये आपका कंसेप्ट हो गया डेबिट नोट क्रेडिट नोट का, वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं था फिर भी हमने यहाँ पे देख लिया। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, credit should be reverse in relevant headings in GSTR 3B, B to B credit note, B to B credit note amendment, B to B credit note reverse charge, B to B credit note reverse charge amendment, credit note input service distributor की credit note input service distributor का amendment. If this is positive credit should be reverse if in GSTR 3B. If this is negative there may be reclaim, आपको रिक्लेम मिल जाएगा। ये हमने समझ लिया। अब आईटीसी नॉट अवेलेबल समझते इसके अंदर से कैचअप करके। अब आईटीसी नॉट अवेलेबल में उन्होंने कुछ बोला था, यहाँ पे आप याद कर सकते हो। आईटीसी नॉट अवेलेबल में दो ही वजह से आ सकता है, एक है आईटीसी डेबिट नोट की आपने लेट आपका रिटर्न फाइल किया, इस लेट आईटीसी क्लेम की, या तो फिर आपने वो जो मैंने बताया महाराष्ट्र गुजरात वाला सिनारियो, टेबल फोर है, ठीक है।
ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आपका है GSTR 2B। तो दोस्तों इस तरह से GSTR 2B नया जो आया है उसका हमने थोड़ा नॉलेज लिया। अब मैं आपको एक और कंसेप्ट बताना चाहूँगा, यानी कि इसी का कंसेप्ट है, जो इसका कंसेप्ट ये इससे इफेक्ट क्या हुआ वो हम बताना चाहेंगे। GSTR 1 से डेटा आपके सप्लायर के GSTR 1 से डेटा आपके GSTR 2B में आएगा, ठीक है, और GSTR 2B से आपका GSTR 3B आपको भरना होगा। ये अब सिनारियो हो गया, ये सप्लायर का है, ये आपका है योर यानी कि बायर का, और ये भी आपका ही है, ठीक है। तो ये उसका फ्लो हो गया कि सप्लायर GSTR 1 में जो डिटेल्स फाइल करेगा वो आपके 2B में दिखेगी, उसके जो 2B में दिखेगी उसके आधार पे आप 3B file करोगे, ठीक है। और एक दूसरी बात है, आपका GSTR 2A है और यहाँ पे है GSTR 2B, तो ये है चेंज होता रहता है जैसे जैसे सप्लायर ज़्यादा रिटर्न अपलोड करते हैं या फिर कोई दूसरा रिटर्न सप्लायर जिसने रिटर्न फाइल नहीं किया था GSTR 1, तो वो 2A में दिखता है, वो चेंज होता रहता है। अगस्त का ही है लेकिन अगस्त का ही वो दूस, कोई दूसरा आपने परचेस किया था वो उसने लेट फाइल किया तो भी GSTR 2 में वो दिख जाएगा। लेकिन GSTR 2B है वो स्टेटिक है, वो चेंज नहीं होता होगा। वो अगस्त का है तो अगस्त का आपको 12 सितंबर को दिख गया, वो दिख दिख गया, क्योंकि ये जो 12 सितंबर को 12 सितंबर को आपको दिख जाएगा अगस्त महीने का, यानी कि जो भी 12 अगस्त से लेके 11 सितंबर तक जिन जिन सप्लायर ने GSTR 1 file किया और उसमें आपका सेल्स का एंट्री था, यानी आपके लिए परचेस उसके लिए सेल, तो वो आप आपके GSTR 2B में 12 सितंबर को दिख जाएगा GSTR 2B में, और उसके ऊपर से आप 3B बनाओगे जो आपको 20 सितंबर तक भर देना है 3B। तो ये आपका फ्लो रहेगा। उसके अलावा कोई मुद्दा मैं चर्चा करना चाहूँगा तो देख लेता हूँ एक बार। और ऐसा भी हो सकता है आगे आगे जाके भविष्य में GSTR 2B से 3B ऑटो पॉपुलेटेड हो जाए। आपको GSTR 3B manual अभी जो आप भर रहे हो मैनुअल फिर वो लोग बंद भी कर सकते हैं, क्योंकि सारा अब मैचिंग वाला जीएसटी का मेन कंसेप्ट ही है कि मैचिंग, तो मैनुअल बंद भी हो जाए, ये ऑटो पॉपुलेटेड होने की संभावना है और गवर्नमेंट ऐसा ही प्लान कर रही है, ठीक है।
और इसमें सिर्फ आपको लेना है कि इंपोर्ट ऑफ इंपोर्टेड सर्विसेज की क्रेडिट खुद लेनी है, बाकी सारी आपको ऑटो पॉपुलेटेड हो। इंपोर्टेड सर्विसेज की क्रेडिट खुद लेनी है, आईजीएसटी क्रेडिट खुद GSTR 3B में लेनी है। Take your own own, take your own own, ठीक है। फिर इसका मुद्दा है, हाँ, reason for not available ITC, आपको ये बहुत अच्छा सा फैसिलिटी है, reason for non availability of ITC, वो आपको दिखने मिल जाएगा। ये GSTR 2B का अलग से फीचर है, तो उससे भी आपको फ़ायदा होगा। जो भी विसंगतता या फिर जो भी क्वेरीज क्रिएट होती रहती थी वो अब नहीं क्रिएट होगी, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे लॉग आउट हो गया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको देख देख सकता हूँ GSTR 2B, यहाँ पे क्लिक करूँगा तो व्यू हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे आप बात कर रहा था रीज़न ITC not available होगा ना, तो नॉट अवेलेबल का आपको ऑल टेबल्स में जाना है और उसका रीजंस भी पता चल जाएगा। डॉक्यूमेंट डिटेल्स में जाएंगे तो यहाँ पे ITC not available होगी तो उसका रीजंस पता चल जाएगा डॉक्यूमेंट वाइज डिटेल्स में। Supplier wise details में वो ऑप्शन नहीं है। डॉक्यूमेंट वाइज डिटेल्स में आप जाओगे तो आपको वो नहीं मिली, उसका रीजंस भी पता चल सकता है। और ये कोई रिटर्न फाइल नहीं करना है, वो तो GSTR 1 आपके सप्लायर फाइल करेंगे, उस पर से 2B दिखेगा। और GSTR 2B एक पीरियड के बाद जनरेट होगी, यानी कि 12 सितंबर को जनरेट होगी, जो 12 अगस्त से 11 सितंबर तक के जो भी GSTR 1 आपके जो जो जिन जिन सप्लायर ने फाइल किए है, इसी तरह से हर महीने का आप समझ लीजिएगा। और एडवाइजरी मैंने आपको डाउनलोड करने का बता दिया है। तो अब आगे जाके क्या होगा, आपका GSTR 3B इस तरह से बनेगा। आगे का सिनेरियो इस तरह से कुछ प्लान कर रहे हैं। GSTR 3B एक होगा आपका GSTR 1 के ऊपर से, जो आपका होगा परचेस, उसका डिटेल जो GSTR 1 भरा होगा वो डिटेल्स यहाँ पे ऑटोमेटिक चला जाएगा, ऑटोमेटिक ऑटो पॉपुलेटेड। और यहाँ आपका सॉरी ये आपका सेल्स है, परचेज नहीं है, सेल्स है, माय मिस्टेक। और आपका GSTR 2B है वो आपका परचेज है, वो यहाँ पे भी ऑटो पॉपुलेटेड हो जाएगा। तो GSTR 3B में सेल्स का डेटा यहाँ पे आ गया GSTR 1 में, और आपका जो परचेज है वो GSTR 2B में आ गया। तो इस तरह से पूरा ऑटो पॉपुलेटेड हो जाएगा। लेकिन ये तो auto populated in the sense ये सप्लायर भरेंगे उसके डिटेल्स पे से ऑटो पॉपुलेटेड, ये आप खुद भरेंगे क्योंकि आपकी सेल्स तो आपको ही पता होती ना।
अब इसका मैंने एग्जाम्पल बनाया है, वो भी आप देख सकते हो। जैसे कि डेट ऑफ इनवॉइस है 26 अगस्त और उसका रिटर्न उसको 11 सितंबर तक भर देना था, तो 12 अगस्त से 11 सितंबर तक जिस जिसने रिटर्न भरा, आपका परचेज, उनका सेल, उनका GSTR 1, तो आपको 12 सितंबर के GSTR 2B में दिख जाएगा। जो जो GSTR 2B 12 सितंबर को जनरेट होगा, लेकिन वो होगा कौन से महीने का? अगस्त 2020 का, जनरेटेड ऑन 12 सितंबर। To be taken GSTR 3B of the month. 3B किसके? अगस्त महीने के 3B में आप भरोगे और वो आपको 20 सितंबर तक भरना होगा, यानी कि अगस्त महीने का ही डिटेल्स है। अगर उसने GSTR 1 11 तारीख तक नहीं भरा, 11 सितंबर तक नहीं भरा, तो 12 तारीख तक का तो जनरेट हो जाएगा, तो वो फिर आपको जनरेट होगा, क्या बोला, 26 अगस्त का ही आपका परचेज था, उन्होंने रिटर्न फाइल करना था 11 सितंबर तक, लेकिन उसने 11 सितंबर तक नहीं किया, 14 सितंबर किया, तो वो अगले महीने में चला जाएगा। तो will reflect in GSTR 2B of month. GSTR 2B जो आपका दिखेगा सितंबर में, वो 12 अक्टूबर को जनरेट होगा, क्योंकि उसने कब ये फाइल किया है GSTR 1 12 सितंबर से 11 अक्टूबर तक, और 11 अक्टूबर रात के 12 बजे ये 12 अक्टूबर हो जाएगी 12:00, तो वो GSTR 2B generate हो जाएगा सितंबर का। Can take can be taken in August 2020 subject to 20% criteria. वो आप जानते ही हो 20% क्राइटेरिया अगर आपके सप्लायर ने अपलोड नहीं किया तो जितने अपलोडेड है दूसरे सप्लायर या उसी सप्लायर के टोटल मिला के उसके 20% एक्सेस क्रेडिट 3B में ले सकते हो। फिर उसने आठ, ये पुराना होगा, मार्च महीने का इनवॉइस था, उसने अपलोड किया 10 तारीख को, 10 सितंबर को, यानी कि अगस्त महीने की जो लास्ट डेट है 11 सितंबर, उसके पहले पहले उसने फाइल कर दिया, तो अगस्त के रिटर्न अगस्त के GSTR 2B में दिखेगा, जो आपको GSTR 2B generate होगा 12 सितंबर को। और आपको तय करना है, इसमें आपको चेक करना है कि आपने मार्च में उसकी प्रोविजनल क्रेडिट तो ले, ले नहीं ली है ना, verify credit has been taken in 3B of March 2020। तो यही सिंपल सा था। और 2A और 3A 2B 2B <laughs> का इतना डिफरेंस है। 2B है वो स्टेटिक है और 2A चेंज होता रहता है, dynamic from day to day as and when the supplier upload. जैसे जैसे सप्लायर इनवॉइस अपलोड करता रहता है 2A चेंज होता रहता है, 2B चेंज नहीं होता है। दोनों मंथली है। उसका सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन 2A का है GSTR 1 5 6 7 8 ICS, और इसमें भी 1 5 6 ICS, 1 5 6 ICS में 7 नहीं है, ठीक है। ITC on imports contains details of ITC of IGST available on imports overseas and inward supplies from SEZ units developers flowing in from Icegate system. Icegate से information आ जाएगा दोनों में। Contains details of ITC available on imports as obtained from Icegate system, uh, system not ठीक है, सर्विसेज का आपको खुद डालना है, गुड्स इंपोर्ट करते हो तो आ जाएगा, सर्विसेज का थ्री बी में आपको डालना है, वो हमने ऑलरेडी चर्चा कर लिया है। थैंक यू दोस्तों। और आप हमारी जो सेवा है उसका बेनिफिट लेना चाहें तो आप कॉल कर सकते हो eight double zero double zero two eight two five zero. और हमारी वेबसाइट भी है, वेबसाइट का आप बेनिफिट ले सकते हो W W dot legal Sahayata dot com. तो मैं ये आपसे नम्र गुजारिश है, छोड़िए लीगल चिंता, अपनाइए लीगल सहायता। आपका अपना लीगल पार्टनर लीगल सहायता डॉट कॉम, जिसमें आप GST related, related, income tax related, copyright related, आपके intellectual property right property right related कोई भी क्वेरी का समाधान ले सकते हो, वो भी काफ़ी किफ़ायती दाम में, वो भी का एकदम एक्सपर्ट्स के साथ। एक्सपर्ट्स आपके साथ बैठेंगे जिनको सालों का अनुभव है, जो प्रोफेशनल है इन फील्ड में सालों से है, उन सारे एक्सपर्ट से आप बेनिफिट ले सकते हो। तो मेरी आपसे नम्र गुजारिश है कि आप हमारी वेबसाइट लीगल सहायता डॉट कॉम का बेनिफिट ज़रूर से लीजिए। तो मेरी आपसे नम्र गुजारिश है, छोड़िए लीगल चिंता, अपना लीगल अपनाइए लीगल सहायता डॉट कॉम, आपका अपना लीगल पार्टनर लीगल सहायता डॉट कॉम, जिसमें आप ये सारी सेवाओं का बेनिफिट ले सकते हो। GST registration, company registration, trademark registration, food licence, import export related IEC code, RCMC, import export related, आपको पोर्ट रजिस्ट्रेशन करवाना हो वगैरह, GST return, TDS return, income tax return, income tax में हम आपको सूक्ष्मतम एक एक रुपये का प्लानिंग करके देंगे। तो ये सारी सेवाएं आप इसका बेनिफिट जरूर से ले। थैंक यू दोस्तों। और अगर आपको कोई भी सेवा का बेनिफिट लेना है तो eight double zero double zero two eight two five zero पे कॉल या व्हाट्सअप जरूर से करें। आपका अपना लीगल पार्टनर लीगल सहायता डॉट कॉम। मैं कल्पेश शाह यहाँ पे विराम लेता हूँ। Thank you.